बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear viewers, this is Sir Saud and you are watching my YouTube channel Saud Solutions. Students, आज के वीडियो लेक्चर में मैं एक सिक्वल पार्ट लेके आया हूं आपके लिए, first year mathematics chapter number 2 complex number Karachi board। और आज हम करेंगे सॉल्व एक्सरसाइज नंबर 2.3, पेज नंबर 38 पर मौजूद है। क्वेश्चन नंबर 1 जो कि ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन का है वो एग्ज़ाम में नहीं पूछा जाता है, इसलिए वो मैं वीडियो लेक्चर उसका नहीं बना रहा हूँ। मैं क्वेश्चन नंबर 2 से स्टार्ट कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 2 में कह रहा है आंसर द फॉलोइंग, चार पार्ट्स दे रहा है। ये चारों पार्ट्स जो है आपसे एमसीक्यूज़ में पूछे जाते हैं। मैं एमसीक्यूज़ के आंसर्स आपको समझाऊंगा कि जब इम्तिहान में आएगा एमसीक्यूज़ में तो किस तरीके से पूछा जाएगा और इसकी एक्सप्लेनेशन क्या होगी। तो बढ़ते हैं अपने पहले एमसीक्यूज़ की जानिब। पहला एमसीक्यूज़ नज़र आ रहा है आपको, वो कह रहा है कि इज़ द सेट सी, ये सी जो है COMPLEX NUMBER को शो कर रहा है, क्लोज्ड अंडर डिवीजन। क्या क्लोज का मतलब ये होता है क्या हम COMPLEX NUMBER में COMPLEX NUMBER को डिवाइड कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं? तो इसका आंसर देखिएगा सोल्यूशन में, पहले पार्ट में बता रहा हूं कि COMPLEX NUMBER is closed under division. इसका आंसर ऑप्शन में ये लिखा होगा, इसको आप राइट टिक करेंगे। इसकी रीजन भी साथ साथ सुन लीजिएगा। आपने 2.2 पढ़ी एक्सरसाइज, हमने ये देखा था कि अगर दो COMPLEX NUMBER हो हमारे पास ए कॉमा बी डिवाइड करें दूसरे COMPLEX NUMBER C comma D से, तो हम डिवाइड करते थे और डिवाइड के लिए ये फॉर्मूला इस्तेमाल करते थे जो कि COMPLEX NUMBER in order pair form था। हम क्या करते थे, ए को सी से मल्टीप्लाई कर देते थे, फिर प्लस बी को डी से मल्टीप्लाई करते थे, डिवाइडेड बाय नीचे सी, सी का स्क्वायर करते थे, प्लस डी स्क्वायर कर देते थे, कॉमा। अब बी को सी से मल्टीप्लाई करते थे क्रॉस में, माइनस ए को डी से मल्टीप्लाई करते थे, divided by C square plus D square करते थे।
इसका मतलब ये हो गया कि अगर आपके पास दो COMPLEX NUMBER हों तो उनको हम डिवाइड कर सकते हैं इस फॉर्मूले की मदद से, और डिवाइड होता है। जब डिवाइड होता है तो वो COMPLEX NUMBER क्लोज होगा अंडर डिवीजन। तो इसकी एक्सप्लेनेशन भी मैंने यहाँ पे बता दी है और इसका आंसर जो एमसीक्यूज में लिखा हुआ होगा ऑप्शन में वो ये होगा कि C COMPLEX NUMBER is close है अंडर डिवीजन साइन। इस सोल्यूशन को नोट डाउन कर लीजिएगा। इसके बाद मैं सेकंड पार्ट पे आऊँगा, थर्ड पार्ट पे आऊँगा एंड फोर्थ पार्ट पे आऊँगा। अब हम इसका सेकंड पार्ट सॉल्व करने जा रहे हैं। मैं पार्ट वन का आंसर रिमूव कर रहा हूं। देखिए सेकंड पार्ट कह रहा है is one upon A comma one upon B the multiplicative inverse है ए कॉमा बी का, belongs to C COMPLEX NUMBER में जाहिर करते हैं इसको। तो देखिएगा सेकंड पार्ट, इसका आंसर क्या होगा, one upon A comma one over B is not a multiplicative inverse inverse of A comma B. इसको आप राइट क्लिक करेंगे और इसकी एक्सप्लेनेशन सुन लीजिएगा। हम ये बात जानते हैं कि ए कॉमा बी इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता था, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। हमने ये फॉर्मूला पढ़ा हुआ है कि इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता था, ए होता था divided by A square plus B square और minus B over A square plus B square. तो इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ये होता है। तो इसका मतलब ये है कि आपके पास यहाँ पे one upon A comma one upon B is not a multiplicative inverse होगा ए कॉमा बी का। तो ये इसकी एक्सप्लेनेशन भी होगी, मगर ऑप्शन में आंसर जो होगा वो ये वाला लिखा होगा कि is not a multiplicative inverse. इसको मैं अंडरलाइन कर रहा हूं, ऑप्शन में is not a multiplicative inverse लिखा होगा। इसको नोट डाउन कर लीजिए स्टूडेंट्स। ये हमारा पार्ट टू सॉल्व हो गया। इसके बाद थर्ड पार्ट की जानिब बढ़ रहे हैं, इसको नोट डाउन कर लें।
इसका थर्ड पार्ट ये कह रहा है is there any complex number, क्या कोई COMPLEX NUMBER हो सकता है whose additive and multiplicative inverse are equal, जिसका एडिटिव इनवर्स और मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स जो है आपस में बराबर हो। तो इसका आंसर होगा yes, yes zero comma one is the COMPLEX NUMBER whose additive and multiplicative inverse are equal. ये इसका आंसर लिखा हुआ होगा जीरो कॉमा वन। ठीक है, अब इसकी एक्सप्लेनेशन मैं आपको दूंगा कि क्यों होगा, इसको नोट डाउन कर लीजिए, फिर मैं इसकी एक्सप्लेनेशन के ऊपर आता हूं। अब देखिए इस थर्ड पार्ट की एक्सप्लेनेशन को सुनेगा। मैं यहां पे हेडिंग डाल रहा हूं एक्सप्लेनेशन थर्ड पार्ट। जीरो कॉमा वन का एडिटिव इनवर्स अगर मैं निकालूं तो वो क्या हैगा, हम ये बात जानते हैं इन दोनों के साइन चेंज कर देते हैं, प्लस होता है तो माइनस कर देते हैं, माइनस होता है प्लस। जीरो के साथ कोई साइन नहीं आता, जीरो लिख दीजिए। वन पॉजिटिव है, इसका साइन चेंज कर दीजिए, माइनस वन हो जाएगा। अब हम इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कैलकुलेट करते हैं, तो देखिए जीरो कॉमा वन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, पहला नंबर हम ए कॉमा बी सपोज करते हैं तो ए को ऊपर रखते हैं, नीचे क्या करेंगे A square plus B square, यानी कि जीरो का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर करेंगे, कॉमा माइनस बी करते हैं, ये बी है, माइनस साइन कर दीजिए, माइनस वन, और इन दोनों के स्क्वायर को यहाँ पे डिवाइड कर दीजिए, तो इट्स मीन दैट जीरो का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर। अब जरा गौर से देखिएगा, जीरो को किसी चीज से डिवाइड करेंगे, सिंप्लीफाई करने के बाद जीरो ही आएगा। ये जीरो का स्क्वायर जीरो खत्म हो गया, वन का स्क्वायर वन, माइनस वन ऊपर है, नीचे वन है, माइनस वन को जब वन से डिवाइड करेंगे तो माइनस वन आ जाएगा। तो अब आप देखिए कि ये दोनों क्या आ रहे हैं, सेम, यानी कि जीरो कॉमा वन एक ऐसा COMPLEX NUMBER है जिसका additive inverse zero comma minus one होगा, और जीरो कॉमा वन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालेंगे तो वो भी आएगा जीरो कॉमा माइनस वन। इसीलिए यहाँ पे वो जो पूछ रहा है कि क्या कोई ऐसा COMPLEX NUMBER है जिसका एडिटिव इनवर्स और मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स आपस में इक्वल होगा, तो वो एक ही नंबर है, वो है जीरो कॉमा वन। ये मैंने इसकी एक्सप्लेनेशन भी कर दी आपको, इसको भी नोट डाउन कर लीजिए। इसके बाद last one fourth part solve करेंगे हम, तो मैं इसको रिमूव कर रहा हूं। लास्ट पार्ट है fourth part, is twelve z greater than five z. ठीक है, क्या एक COMPLEX NUMBER है z, इसको ट्वेल्व नंबर से मल्टीप्लाई किया और उसी COMPLEX NUMBER को फाइव से मल्टीप्लाई किया, तो ये पूछा जा रहा है कि इसका आंसर इससे बड़ा होगा या नहीं होगा, तो इसका आंसर होगा नो। अब इसकी एक्सप्लेनेशन सुनिएगा, यहां पर नोट में लिखवा रहा हूं मैं आपको। मेरे पास एक COMPLEX NUMBER है z, for example x plus iota y, ठीक है, अगर मैं इसको एक बड़े नंबर से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, मिसाल के तौर पे ट्वेंटी जेड कर रहा हूं, twenty of x plus iota y, और अगर इसी COMPLEX NUMBER को एक छोटे नंबर से मल्टीप्लाई कर रहा हूं लाइक थ्री जेड, तो three into x plus iota y, तो इसका मतलब ये हरगिज नहीं होगा कि आपने उसी COMPLEX NUMBER को एक बड़े नंबर से मल्टीप्लाई किया और एक छोटे नंबर से किया, तो बड़े नंबर से मल्टीप्लाई करने वाला जो रिजल्ट आएगा वो छोटे नंबर से मल्टीप्लाई करने वाले रिजल्ट से बड़ा होगा। ये कभी भी नहीं होता। COMPLEX NUMBER में इस तरीके से बड़ा नंबर या छोटा नंबर डिसाइड हम नहीं करते हैं। तो ये इसकी एक्सप्लेनेशन होती है कि ट्वेल्व जेड जो है ग्रेटर देन होगा फाइव जेड के तो कभी भी नहीं होगा, नो आंसर होगा, ऑप्शन में लिखा हुआ होगा, उसको टिक कर दीजिएगा। नोट डाउन कर लीजिए इसको। और इसके साथ ही स्टूडेंट्स हम अपना आज का अपना वीडियो लेक्चर यहीं पर एंड करते हैं। मज़ीद नए सवालात के सॉल्यूशन को जानने के लिए देखते रहिएगा Saud Solutions. इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।